स्वागत है आपका आज हम लोग जानेंगे OPC और PPC सिमेंट के बारे में और इसके में क्या क्या डिफ्रेंस होती है इसके बारे में OPC का फूल फॉर्म होता है Ordinary Portland सिमेंट और PPC का फूल फॉर्म होता है Portland पुजलना सिमेंट OPC का नाम OPC कैसे पढ़ा जब हम लोग सिमेंट में water mix करते हैं तो उसका color हो जाता है Portland Stone की तरह इसी का नाम पर इसका नाम Portland सिमेंट रखा गया है और OPC सिमेंट में जब हम लोग पुजलनिक मेटेरियल मिला जेते हैं तो उसका नाम हो जाता है PPC पुजलनिक मेटेरियल जैसे की volcanic ice, fly ice पेच में क्या होता है कि kijken हुआ हाई creator स्ट्रेशन जलदन चैन्त Gods पीकश में क्या क्या होता है यह स्ट्रेंथ हो जल्दीु गेंड कर लेता है पीपीशी स्वांफ़ स्वारवान करेंत तो concrete में crack आने की chances बनी राती है और PPC में क्या होता है कि इसका heat of hydration लो होने के कारण हम लोग high temperature वाले जगा में भी इसका यूज कर सकते हैं OPC में क्या होता है कि इसका initial setting time जो होता है वो जल्दी होता है जिसके कारण हमारा project speedily move करता है और PPC में क्या होता है कि इसका initial setting time जो होने के कारण हमारा project थोड़ा slowly move करता है OPC में क्या होता है कि ये chemical attack में इसका resistance कम होता है और PPC में chemical resistance ज़्यादा होता है OPC में क्या होता है कि curing minimum हम लोग 7-10 दिन तक करते हैं और PPC में क्या होता है कि minimum curing हम लोग 10-14 दिन तक करते हैं OPC और PPC दोनों eco-friendly material होते हैं OPC में क्या होता है कि gadget 33 थोड़ा environment को harm करता है और PPC में क्या होता है कि यह environment pollution को reduce करता है OPC में Fly Axe नहीं होता है और PPC में पहले से Fly Axe मिक्स कर दिया जाता है Overall Strength की बात करें तो OPC का जो Strength रहता है उस Strength से ज़्यादा PPC का Strength रहता है और अभी तेक आप हमें सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो सब्सक्राइब कर लिजिए मिलते हम आपसे अगले वीडियो में